Hello friends, welcome to my welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले बायजू बड़ौदा t20 challenge की मैच है TIT vs STA यानी टाइटन्स वर्सेस स्टैलियंस, इनके बीच की जो मैच है जिसको मैं आपको हाईलाइट करके दिखा रहा हूँ। TIT vs STA, इस पर हमें क्लिक कर लेनी है। इसकी हम टीम dream11 की विनिंग टीम देखेंगे, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग जीत सकते हैं। तो my team पर क्लिक कर लेते हैं और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पर तीन कीपर है, तीनों ने अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया है, तो आप तीनों पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। लेकिन फिलहाल मैं अभी एक ही टीम में एक इस टीम में एक ही कीपर को लूँगा, वाई अमी को, वाई रामी को, उसके अलावा किसी और कीपर को नहीं लूँगा। इसके बाद बैटिंग पर चलते हैं तो एल पढ़ियार को ले लिया है, एम पटेल को लिया है और टी बेडाडे को इस टीम में शामिल कर लिया है और उसके अलावा भी आर पटेल भी मेरे पास है। चार बल्लेबाजों को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। चारों ने पहली जो मैच थी उनकी अच्छा परफॉर्मेंस किया है और ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। इसके बाद ऑलराउंडर पर चलते तो यहाँ पे एस पांडे है, एन पटेल और एम मिस्त्री को मैंने शामिल कर लिया। तीनों ने भी अच्छा खासा सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस इन तीनों ने ही किया है दोस्तों अब तक। ऑलराउंडर है तो डबल ऑप्शन देते हैं बैटिंग और बॉलिंग का, तो इन तीनों को लेना काफ़ी हमारे लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। तो ज़रूर आप इस तरह से कर सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। गेंदबाजी की अगर बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो मैंने यहाँ पे सी गांधी को तो ज़रूर शामिल कर लिया है, डी पटेल को भी रख ले लिया है दोस्तों, और आखिर में जो है बी टुंगेरा को इस टीम में शामिल कर लिया। तो इस तरह से सभी जो अच्छे परफॉर्मेंस करने वाले प्लेयर थे, मतलब अभी भी वो कुछ बाकी है, लेकिन अभी फ़िलहाल इस टीम में जितने भी है सभी ने अच्छा परफॉर्मेंस किया है, तो आप इन सभी की मिलकर एक अच्छी खासी टीम बना सकते हैं, इन सब पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते, देख लेते कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस किसका रहा है दोस्तों, एस पांडे का। जी हाँ दोस्तों, एस पांडे को मैंने कैप्टन बना लिया बना लिया और उनके बाद सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस एन पटेल का और डी पटेल का रहा है। लेकिन एन पटेल को मैं अभी वाइस कैप्टन बनाऊंगा। टीम प्रीव्यू करा देता हूँ, जैसे कि आप देख पा रहे वाई रमी को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। कीपिंग में वही अगर बात करें तो बैटिंग में मेरे पास चार बैट्समैन है, जैसे कि आप देख पा रहे टी बेडा बेडे बेडा डे को इस टीम में लिया है, एल पाढ़ियार को लिया है, एम पटेल को लिया है और आर पटेल को लिया। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो तीन ऑलराउंडर्स है मेरे पास, एस पांडे, एन पटेल और एम मिस्त्री। इन तीनों ने भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया, ज़रूर आप इन तीनों के साथ जा सकते हैं, इन तीनों पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं।
अगर बात करें गेंदबाजी की तो सी गांधी को लिया, डी पटेल को लिया और बी टुंगारे को इस टीम में शामिल कर लिया। तो देख सकते हैं दोस्तों काफ़ी अच्छी और संतुलित टीम बनी है दोस्तों, तो ज़रूर और अच्छे खासे सभी ने पॉइंट दिए, तो ये टीम काफ़ी बढ़िया बन चुकी है। इस टीम को ज़रूर ग्रैंड लीग के लिए यूज कर कर लीजिएगा और इससे स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके वेस्ट मत कीजिएगा। लेकिन अगर आपकी कोई मजबूरी है या फिर आप ग्रैंड लीग नहीं लगाते तो भी आज इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर लगाइएगा दोस्तों, काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। आप ग्रैंड लीग भी जीत सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है। इसीलिए कह रहा हूँ कि सिर्फ और सिर्फ इसे ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके वेस्ट मत कीजिएगा। और कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर बात करें तो दोनों के दोनों बेस्ट कैप्टन और वाइस कैप्टन हमने सिलेक्ट कर लिए, क्योंकि इन दोनों ने सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस किया वो है एस पांडे को मैंने कैप्टन बनाया। वही अगर बात करें तो वाइस कैप्टन एन पटेल को मैंने वाइस कैप्टन बनाया। दोनों की दोनों काफ़ी बढ़िया खेल रहे हैं, अच्छा खासा फॉर्म में पहले ही मैच से। तो सबसे बड़ी बात तो ये दोनों के दोनों ऑलराउंडर है और बैटिंग और बॉलिंग में डबल पॉइंट हमें दे सकते हैं, तो इसीलिए मैंने इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया। तो इस टीम को क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। दूसरी टीम की अगर बात करें तो यहाँ पे कीपिंग में मैंने चेंज कर लिया है, ए मेनन को इस टीम में शामिल कर लिया, इसके अलावा कोई कीपर नहीं लिया। फिर से अगर बात करें तो बल्लेबाज जो तीन ही है, यहाँ पर एल पाडियार को वापस ले लिया, ए त्रिवेदी को पिछले टीम में नहीं लिया था, इस टीम में ज़रूर लूँगा। और दूसरे एस टांडेल को भी मैंने इस टीम में अभी तक नहीं लिया था, तो उनको भी इस टीम में शामिल कर लिया है। दोस्तों अगर बात करें तो ऑलराउंडर मेरे पास चार है, एस पांडे, एन पटेल और एम मिस्त्री तो है ही दोस्तों। उसके अलावा भी मेरे पास यहाँ पे देख सकते हैं एच काटारमल को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है, ये भी अच्छा परफॉर्मेंस कर चुके हैं, तो ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। कुल मिला के गेंदबाजी की अगर बात करें तो एस सी गांधी, डी पटेल और आखिर में एल तोक्सिया को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। ये भी अच्छे खासे गेंदबाजी, हालांकि पहली मैच में इनका परफॉर्मेंस थोड़ा डाउन ज़रूर आया, लेकिन अच्छे प्लेयर है दोस्तों, ज़रूर आप इनको कम से कम एक टीम में तो शामिल कर ही सकते हैं। इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किससे बना सकते हैं। जैसे कि मैंने सबसे पहले आपको हाईलाइट करके दिखाया किस किस को मैंने कैप्टन और किसको वाइस कैप्टन बनाया है दोस्तों। तो सबसे पहले एन पटेल को मैंने कैप्टन बनाया, पिछले टीम में इनको वाइस कैप्टन बनाया था, लेकिन एम मिस्त्री को वाइस कैप्टन बनाया। दोनों के दोनों बढ़िया है दोस्तों और अच्छी खासी बैटिंग और बॉलिंग कर सकते हैं। ज़रूर आप इन दोनों पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। टीम प्रीव्यू करा देता हूँ, जैसे कि आप देख पा रहे हैं ए मेनन को मैंने लिया है कीपिंग में, इसके अलावा मेरे पास तीन बल्लेबाज है, ए त्रिवेदी, एल पाडियार और एस तांडेल।
मैंने यहाँ पे भी चेंज कर लिया। स्टैंडल भी अच्छे खासे बैटिंग बैटिंग कर सकते हैं लोग, लेकिन पहली मैच में इनका परफॉर्मेंस थोड़ा डाउन था तो इनको एक जगह पे आप ज़रूर ले सकते हैं। इसके बाद अगर बात करते हैं तो यहाँ पे मेरे चार पास, मेरे पास चार ऑलराउंडर्स है, एस पांडे, एन पटेल, उसके बाद एच काटीराल, काटारमल, एम मिस्ट्री। अगर गेंदबाजी की बात करें तो सी गांधी, डी पटेल और एल तोक्शिया। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छे अच्छे चेंजेस मैंने कर लिए, क्योंकि मेरे पास जो प्लेयर मैंने पहले लिए थे उनकी जगह उनको ड्रॉप करके जिनको लिया वो भी काफ़ी अच्छे प्लेयर है। ज़रूर आप इन सब के साथ जा सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। अगर बात करते हैं कि कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बनाया, तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं पिछली टीम में मैंने एन पटेल को कैप्टन बनाया था, माफ़ कीजिएगा वाइस कैप्टन बनाया था। तो इस टीम में मैंने उनको कैप्टन बना लिया ताकि अगर हम, हमारे जो एस पांडे है अगर उनसे परफॉर्मेंस एन पटेल का अच्छा रहा तो हम उनको पिछले टीम में कैप्टन नहीं बना पाए, लेकिन इस टीम में हमने उनको कैप्टन बना लिया और ये अच्छा परफॉर्मेंस करते तो हमें काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, क्योंकि काफ़ी कम लोगों ने इनको कैप्टन बनाया, तो ज़रूर आपको फ़ायदा हो सकता है। आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग तो ज़रूर कर सकते हैं। मिस्त्री को वाइस कैप्टन बनाया, ये भी काफ़ी अच्छे हैं दोस्तों, तो ज़रूर आप इन दोनों पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। फिर से ये बात, एक बात और है दोस्तों कि ये दोनों फिर से ऑलराउंडर है और दोनों के दोनों हमें डबल पॉइंट दे सकते हैं बैटिंग और बॉलिंग दोनों में, इसीलिए मैंने इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया। तो ये भी टीम काफ़ी अच्छी बन चुकी है दोस्तों, ज़रूर कहूँगा इस टीम को ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं, दोनों के लिए ये अच्छी टीम है दोस्तों। तो ज़रूर आप इस टीम को दोनों टीम लीग के लिए लगा सकते हैं, चाहे आप ग्रैंड लीग के लिए लगाइए चाहे आप स्मॉल लीग के लिए लगाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बन चुकी है। इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैंने दो कीपर को लिया है, वाई रमी को तो लिया ही है, वह साथ ही साथ आर ठाकुर को भी ले लिया है। ए मेनन को मैं इस टीम में नहीं ले पाया क्योंकि थोड़ी दिक्कत थी, ग्यारह ही प्लेयर ले सकते थे। बैटिंग की बात करें तो यहाँ पे भी मैंने एल पडियार को लिया, एम पटेल को लिया और टी बेडेडा को इस टीम में शामिल कर लिया है। तीनों बैट्समैन हम अच्छे खासे दोस्तों, ज़रूर आप इन तीनों के साथ जा सकते हैं। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो एस पांडे को, एन पटेल को भी ले लिया और एम मिस्त्री को भी ले लिया है। ये भी तीनों अच्छे खासे आप सबको पता ही है और ऑलरेडी एक बार ले चुके हम इनको। डी पटेल को लिया है गेंदबाजी में अगर बात करें तो उसके बाद मैंने यहाँ पे एस पठान, जी हाँ दोस्तों, इन्होंने माइनस में पॉइंट ज़रूर दिए, लेकिन ये भी अच्छे खासे गेंदबाज है, इनको भी विकेटें मिलती है, लेकिन पहली मैच में ये नहीं निकाल पाए, लेकिन आप इनको ज़रूर एक टीम में कम से कम ज़रूर लीजिएगा, काफ़ी फ़ायदा हो सकता है आपका। और तीसरे और आखिरी गेंदबाज है बी टुंगारे को हमने इस टीम में शामिल कर लिया। तो ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बन चुकी है दोस्तों। इस टीम को भी कंटिन्यू पर क्लिक करके कैप्टन और वाइस कैप्टन देख लेते हैं।
तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे डी पटेल ने भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है, पहली मैच में अच्छी खासी विकेटें ली है। तो अभी तक हमने वहाँ इनको कहीं भी कुछ भी नहीं बनाया था, तो इस टीम का मैंने उनको कैप्टन बना लिया है, ताकि अगर ये दो तीन भी विकेट आपको निकाले निकाल के दे दे तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो, आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग तो फिक्स कर सकते हैं। इसलिए मैंने इनको कैप्टन बनाया। वही अगर बात करें तो सबसे अच्छे परफॉर्मेंस एस पांडे का रहा है, तो मैंने उनको वाइस कैप्टन बना दिया है। अगर ये भी अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं या फिर मीडियम परफॉर्मेंस करते हैं तो हमें फ़ायदा हो, उस टीम को फ़ायदा हो, जिससे आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। इसीलिए मैंने इस तरह से किया है दोस्तों। अगर बात करते हैं टीम प्रीव्यू की, तो जैसे कि आप देख पा रहे वाई रमी और आर ठाकुर दो मेरे पास इस बार कीपर है। इसके बाद मेरे पास तीन बल्लेबाज है, टी बेडादे और एल लाठी, एल पाडियार, एम पटेल। तो इस तरह से अगर बात करें तो तीन ऑलराउंडर्स भी मेरे पास है, एस पांडे, एन पटेल और एम मिस्त्री। अगर बात करें गेंदबाजी की, डी पटेल है, बी टुंगारे को लिया है और एस पठान को लिया है। एस पठान ने हालांकि माइनस में पॉइंट दिए पहली मैच में, लेकिन दोस्तों एक मैच पर आप किसी का आ, किसी पर ये नहीं भरोसा नहीं कर सकते या फिर किसी का आ, किसी को छोड़ नहीं सकते। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि यहाँ पे ये भी अच्छे हैं, आपको अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं, तो ज़रूर कम से कम एक टीम में इनको ले लीजिएगा। अगर बात करें कैप्टन और वाइस कैप्टन की तो थोड़ा हटके बनाया है दोस्तों। जैसे कि आप देख पा रहे हैं डी पटेल को कैप्टन और एस पटेल को एस पांडे को वाइस कैप्टन, दोनों के दोनों बेस्ट है दोस्तों अपनी अपनी जगह पे। डी पटेल ने काफ़ी अच्छे बॉलिंग की थी पहली मैच में और उन्होंने काफ़ी अच्छी विकेटें भी निकाली थी, तो ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं। वही अगर एस पांडे की बात करें तो ये तो बेस्ट ही है दोस्तों, ज़रूर आप इनको अपनी टीम का वाइस कैप्टन बना सकते हैं और पहली टीम में हमने इनको कैप्टन भी बनाया था। तो कुल मिला के काफ़ी अच्छी टीम बन चुके हैं दोस्तों। फिर से कहूँगा इस टीम को ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं, चाहे आप ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिए चाहे आप स्मॉल लीग के लिए यूज़ कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, दोनों के लिए फिफ्टी फिफ्टी है दोस्तों, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। फर्स्ट पहली टीम मैंने सिर्फ बताई थी कि उसे सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा क्योंकि वो सबसे बेस्ट टीम है। दूसरी और तीसरी टीम आप पर है दोस्तों, आपको ग्रैंड लीग के लिए लगानी है या स्मॉल लीग के लिए लगानी है आप पर है। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी अच्छी बन चुकी है, इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही बताऊँगा कि अगर इन तीनों टीमों में अगर आपको कुछ भी चेंजेस करने हैं तो कर सकते हैं, साथ ही साथ आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन भी चेंज करने हैं तो वो भी कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा, थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। तो I hope आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा और अगर पसंद आया तो इसे लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलिए। और एक बात और बताना चाहूँगा दोस्तों, मैंने डिस्क्रिप्शन में अपने टेलीग्राम की लिंक दी है, अगर आप कुछ भी चेंजेस रहते हैं टीम में तो मैं आपको वहाँ पे ज़रूर बता दूंगा। आप मेरे डिस्क्रिप्शन में हुए दी हुई लिंक को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। तो ठीक है दोस्तों, अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.